Hello everyone, again मैं आपके साथ हूं with lecture number 12 and we will discuss how to connect two instances internally by using private IPs, right? देखो, इस बेसिक लेक्चर में कुछ नया डिस्कशन मैं आपसे नहीं करने वाला हूं। बस कुछ लोगों की रिक्वायरमेंट ये होती है कि उन्होंने रेड हैट लिनक्स की ट्रेनिंग्स को ज्वाइन कर रखा है और उनका कुछ बेसिक प्रैक्टिकल्स के लिए या आपकी अंडरस्टैंडिंग भी ऐसा अगर कुछ है कि अगर दो इंस्टेंसेस अगर मैंने AWS cloud में क्रिएट कर रखे हैं, तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि इंस्टेंसेस को ओवर द इंटरनेट कनेक्ट करने का जो तरीका है that is only public IP, right. हर एक इंस्टेंस को आपका एक पब्लिक आईपी मिला हुआ है, उसको यूज करके आप ओवर द इंटरनेट उनको कनेक्ट कर सकते हैं। बट जब एक क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि जब दोनों ही इंस्टेंसेस हमारे AWS cloud में हैं, अगर ये इंस्टेंसेस सपोज करो इस इंस्टेंस से कनेक्ट करना चाहता है, एक यूजर की रिक्वायरमेंट है कि यहाँ से कुछ डेटा यहाँ शेयर करना है या यहाँ से कुछ डेटा यहाँ पे शेयर करना है, तो क्या ये चीज पॉसिबल है कि नहीं, और अगर कर सकते हैं तो हम लोग कैसे इस चीज को कर पाएंगे, राइट। तो तरीके देखो दो होते हैं, by using the public IP और by using the private IP. But again recommendation जो होती है कि अगर आप पब्लिक आईपी से कम्युनिकेशन अभी भी दो इंस्टेंसेस को, जो दोनों इंस्टेंसेस AWS cloud में है, तो इंटरनेट पे पहले आपका डेटा जाएगा, फिर इंटरनेट से अगेन आपका रिक्वेस्ट सेम सर्वर पे आने वाला है। तो सिक्योरिटी रीजन से कभी भी रिकमेंडेशन नहीं होता कि दो सर्वर्स या मल्टीपल सर्वर्स जो AWS cloud में आपके स्पिन हो रखे हैं उनको अगेन आप by using their public IPs आप कनेक्ट करो, ये रिकमेंडेशन नहीं है। रिकमेंडेशन है कि आपस में आप प्राइवेट आईपी से आप कम्युनिकेशन कर सकते हैं। बस कंडीशन आपको याद ये रखना है, एक कंडीशन आपका है servers should be the part of same VPC, network उनका सेम होना चाहिए बाय डिफॉल्ट। चाहने को तो आगे मैं आगे कुछ प्रैक्टिकल्स ऐसे भी कराऊंगा जिसमें दो डिफरेंट वीपीसीज या मल्टीपल वीपीसीज के सर्वर्स आपस में प्राइवेट आईपी से कम्युनिकेशन कर सकते हैं। बट अभी इस पर्टिकुलर प्रैक्टिकल में आपको याद रखना है, दो सर्वर्स जब आप क्रिएट करोगे तो दोनों ही सर्वर आपके सेम वीपीसी के पार्ट होने चाहिए, सेम नेटवर्क के पार्ट होने चाहिए, right. Cross network by default आपका सर्वर्स प्राइवेट आईपी से कम्युनिकेट नहीं कर सकते हैं। और आगे चल के एक टॉपिक मैं आपको पढ़ाऊंगा VPC peering connection, just to connect two different servers और जो कि दो अलग-अलग नेटवर्क के या वीपीसी के पार्ट हैं, ठीक है। तो हम इस प्रैक्टिकल को पहले कंटिन्यू करते हैं।
अगेन आपको अपना रीजन देख लेना है किस रीजन में आप सर्वर्स को क्रिएट करने वाले हैं। सर्वर्स क्रिएट करने के लिए एंड एक चीज आपको ध्यान रखना है, ये जो तरीका है सेम है आपका, चाहे विंडोज का मशीन हो चाहे लिनक्स का मशीन हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है एक विंडोज का मशीन हो एक लिनक्स का मशीन हो। प्रोसीजर इज सेम। अलग से हमें ओएस के अकॉर्डिंग कॉन्फ़िगरेशन नहीं करना होता है। Configuration wise there is no change. OS flavour आपका कुछ भी हो सकता है, steps are same, right. So I am just going to create two different RHL eight machine, ठीक है। देखो दो तरीके हैं आपके पास, एएमआई आपको सिलेक्ट करना है, T two dot micro instance का टाइप, या तो आप दो बार अगेन सेम स्टेप्स फॉलो करके दो सर्वर्स आप क्रिएट कर सकते हैं, या आपको अगर सेम कॉन्फ़िगरेशन के दो सर्वर क्रिएट करने हैं तो आप यहाँ पे नंबर टू आप पास कर सकते हैं, right. We need two instances with same configuration, और फिर बाद में उनको हमें पिंग कराना है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। एक चीज और मैं आपको बता देता हूं, अवेलेबिलिटी जोन आप चाहें तो सर्वर्स का अलग भी ले सकते हैं और अवेलेबिलिटी आप चाहें तो दोनों सर्वर्स का सेम भी ले सकते हैं, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस आपके नहीं है। कंडीशन है बस दोनों बीपीसीज आपके सेम नेटवर्क में होने चाहिए, ठीक है, दोनों सर्वर्स आपके सेम नेटवर्क में होने चाहिए। तो हमने मुंबई के एपी साउथ वन जो रीजन आपका है उसके दो अवेलेबिलिटी जोन भी आप ले सकते हैं, या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि दोनों सर्वर्स को एक एजेड में ही आप सिंगल एजेड में स्पिन कर सकते हैं, सिंगल डेटा सेंटर में, राइट। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, दो सर्वर्स हम मैं ऑल टुगेदर बना रहा हूं, I am not going to repeat same step again. आप चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं, पहले एक सर्वर क्रिएट कर लो फिर बाद में आप दूसरा सर्वर क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। You can choose the subnet also, अगर आपको लगता है कि मेरे को इसी सबनेट में चाहिए तो I am not modifying any option, right. I am just keeping the default VPC, no choice for the subnet or availability zone. I need the public IP for both the servers, right? Next, simple आपको क्या करना है, keep it default, 10 GB is more than sufficient for Linux machine and I'm not providing any tag value. Later भी हम इसको सेट कर सकते हैं, ठीक है। और एक नया इंस्टेंस सिक्योरिटी ग्रुप यहाँ पे मैं क्रिएट कर रहा हूँ फॉर लिनक्स मशीन, ठीक है। This is for my, this is for my Linux servers, ठीक है। दो डिफरेंट रूल्स मैंने यहाँ पे ऐड करने हैं, एक तो आप आईसीएमपी का ट्रैफिक अलाउ कर दें एंड एक ट्रैफिक आप अलाउ कर दें एसएसएच के लिए, ठीक है। रिव्यू एंड लॉन्च पे आप जाएं, अगर आपके पास पहले से कोई की पेयर एग्जिस्टिंग है तो आप उसको चूज कर सकते हैं, अगर आप नया की पेयर बनाना चाहते हैं तो आप नया की पेयर भी आप क्रिएट कर सकते हैं। तो I am just creating the new key pair with Linux and download the PEM file in your local PC, that is most important. तो हम लोगों ने क्या किया है, अभी दो सर्वर्स हमने क्रिएट किए हैं यहाँ पे, ठीक है। एंड आप देख सकते हैं दोनों सर्वर्स मेरे जो बाय डिफॉल्ट AWS ने क्रिएट करके दिए हैं वो AP south one A availability zone में है, ठीक है।
You can just set the filter with instance state equal to running, right? So you should have the two servers after few moments. Let's wait. One server and you will get the another server shortly, because we have applied the filter with instance state, right? Don't confuse. So we have the two servers here. I'm just giving the name. This is my server 1, right? And this is my server 2. Okay, दोनों सर्वर्स को अभी आप देख सकते हैं, we have the private public DNS, private public IP, private DNS, right? तो सबसे पहले आप क्या कर लें, दोनों सर्वर्स की कनेक्टिविटी के लिए आपको पता है हम क्या स्टेप्स फॉलो करते हैं। सबसे पहले हमारे पास एक पीपीके फाइल होना चाहिए। तो मैंने क्या किया, जो इस सर्वर को बनाने के लिए अभी पैम फाइल बनाया था, की पेयर जो क्रिएट किया था उसके पैम फाइल को ब्राउज किया पुट्टी जनरेटर टूल में, और इसका एक पीपीके फाइल बनाने के लिए सिंपल आपको यहाँ पे किसी भी नाम से लिनक्स सर्वर्स करके मैंने एक की बनाया with PPK extension, just to log in my both the servers by using the PPK file, ठीक है, that is only the single use case. और पब्लिक आईपी से आपको सबसे पहले दोनों सर्वर्स को लॉग इन कर लेना है, ठीक है, just browse for the authentication, और ये की मैंने यहाँ पे अपना ब्राउज किया, ठीक है। इसके बाद सिंपल आप सर्वर को, सर्वर वन को सबसे पहले मैं लॉग इन कर रहा हूँ, log in as E C two hyphen user, ठीक है। एंड यहाँ पे सिंपल एक कलर थोड़ा सा मैं इसका चेंज कर लेता हूँ जस्ट फॉर द व्यू। तो आपको सिंपल क्या करना है, sudo switch hyphen right, and, uh, इसका एक होस्ट नेम भी हम लोग सेट कर लेते हैं just for the identification, set hyphen host name. This is my server 1, right? So this is my server 1 now. Same order में you can just log into server 2, right? This is my server 2. Again मैंने एक नया सेशन क्रिएट किया यहाँ पे just to access my server 2 and browse for the PPK file. Just click on open, right? So I am again taking the login with EC2 hyphen user. This is my server 2. I'm just going to set host name ctl set hyphen host name. This is my server 2, right? अभी देखो सर्वर 1 और सर्वर 2 का अगर पब्लिक आईपी से आप टेस्टिंग करते हैं, जैसे कि अभी हमने सर्वर 2 पर लॉगिन कर रखा है and this is my server 1, right. अब सपोज करो आपने बोला सर्वर वन से सबसे पहले सर्वर टू का जो पब्लिक आईपी है, तो ये सर्वर टू मेरा है, इसके पब्लिक आईपी को अगर मैं पिंग करता हूं from server one, make make sure server one से हमको आईपी का कनेक्टिविटी चेक करना है for server two, it's reachable. Same order में सर्वर टू का भी प्राइवेट आईपी अगर आप चेक करते हैं, सर्वर टू मैंने सेलेक्ट कर रखा है, प्राइवेट आईपी यहां से लिया और just try to check the connectivity from server one, ping and, यानी कि बाय डिफॉल्ट ये चीज मैंने आपको अभी प्रूफ करके दे दिया है कि विद इन द बीपीसी दो सर्वर्स आपके अगर AWS cloud में रन होते हैं तो they can connect with the public IP as well with the private IP by default, right. तो बट हम पब्लिक आईपी से कम्युनिकेशन करना नहीं चाहते हैं, तो आपको सिंपल देखो करना क्या पड़ेगा। हम चाहते हैं कि प्राइवेट आईपी से ही कनेक्शन आपका बाय डिफॉल्ट रहना चाहिए। तो इस केस में एक चीज आपको ध्यान रखना है, अगर आप सर्वर टू को लॉगिन करना चाहते हैं सर्वर वन से, तो सबसे पहले आपको सर्वर टू का जो की पेयर आपने क्रिएट किया था और उसका एक पैम फाइल आपने डाउनलोड किया था, उस वाले फाइल को पहले आप ओपन करके रख लें। तो ये वाला फाइल आपने क्या किया था, अपना सर्वर टू को बनाते समय, यानी कि की पेयर हमारे दोनों का सेम था, तो सर्वर वन पे जाकर आपको करना क्या पड़ेगा, this is my server one, यहाँ पे जाके आपको सिंपल एक फाइल किसी भी नाम से आप क्रिएट कर लें, प्राइवेट अंडरस्कोर की, और यहाँ पे जाके पैम फाइल का जितना भी कंटेंट है उसको आप कर दें कॉपी पेस्ट, ठीक है। जो मैंने कॉपी किया था उसमें यहाँ पेस्ट किया, फाइल को सेव एंड क्विट करके आपको बाहर आना है, ठीक है। सी एच मोड से परमिशन इसका फोर डबल जीरो कर दें या फिर सिक्स डबल जीरो। अब लॉगिन आपको अगर करना है तो सर्वर टू का प्राइवेट आईपी ये है, कमांड आपको चलाना है S S H hyphen I private E C two hyphen user at the rate I P देना है आपको किसका, सर्वर टू का, ठीक है। तो इंटरनली ये मैंने बताया कि दो मशीन को आप लॉगिन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहां से सर्वर वन से सर्वर टू को एसएसएच किया है। सेम ऑर्डर में अगर आप रिवर्स करना चाहते हैं, जैसे सर्वर टू से सर्वर वन को करना चाहते हैं, तो यहाँ पे भी आपको जो प्राइवेट की फाइल है वो भी आपको एक क्रिएट करना पड़ेगा, बिकॉज पासवर्ड बेस्ड ऑथेंटिकेशन हमारा बाय डिफॉल्ट डिसेबल हो रखा है। तो सेम की पेयर का जो कंटेंट है उसको कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी कर लें, आप कॉपी कर लें, और यहाँ पे आपको सिंपल क्या कर देना है, पेस्ट। पेस्ट करने के बाद सेव एंड क्विट करना है और सी एच मोड के थ्रू परमिशन आप इस वाले फाइल का कर दें four double zero. S S H hyphen I again private key जो आपने अभी बनाया है, user name E C two hyphen user at the rate. अब आप सर्वर टू से कमांड चला रहे हैं फॉर सर्वर वन लॉगिन, तो मैंने क्या किया, सर्वर वन का जो प्राइवेट आईपी है यहाँ से कॉपी किया और कॉपी करने के बाद सिंपल मैंने यहाँ पे पेस्ट किया, ठीक है, ऑन सर्वर टू, ठीक है, जस्ट टाइप यस। तो आप अभी सर्वर टू से सर्वर वन को लॉगिन कर पा रहे हैं और सर्वर वन से सर्वर टू को आप लॉगिन कर पा रहे हैं, ठीक है। अब जैसे आपने बोला कि सर दोनों ही सर्वर्स में एक सेटिंग मैं करना चाहता हूं कि दोनों ही सर्वर्स को पासवर्ड बेस्ड ऑथेंटिकेट मैं कर पाऊं, तो आपको डियर सिंपल क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ पे जाके दोनों सर्वर्स की रेस्पेक्टिवली जो S S S D underscore config वाला जो फाइल है इसमें जाके आप सिंपल से क्या कर सकते हैं, एक पैरामीटर जो लिखा हुआ है बाय डिफॉल्ट जिसको हम लोग बोलते हैं पासवर्ड ऑथेंटिकेशन नो, इस पैरामीटर को दोनों ही सर्वर्स पे आप क्या करते हैं यस, ठीक है। और एक बार जो सर्विस आपका एस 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 डी का जो सर्विस है उसको आप कर दें restart, system C T L S S S D restart, ठीक है। अब इसके बाद एक पासवर्ड आप सेट कर दें रूट के लिए, जो भी पासवर्ड आप सेट करना चाहते हैं, ठीक है। और अगर आप EC2 user से भी लॉगिन करना चाहते हैं तो उसका भी एक पासवर्ड आप सेट कर दें यहाँ पे, ठीक है। ये स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं सर्वर वन पर, सेम स्टेप फॉलो करने हैं अगेन आपको सर्वर टू के लिए। ETC SSH के अंदर S S S D underscore config इस फाइल में जाना है और सेम पैरामीटर का वैल्यू जो नो हो रखा है उसको आप यहाँ पे कर दें यस, ठीक है, सिंपल। यस करने के बाद give the service restart, system CTL restart to SSHD और सेम ऑर्डर में एक पासवर्ड आप रूट का सेट कर दें यहाँ पे, जो भी आप करना चाहते हैं, ठीक है। सेम ऑर्डर में EC2 user का भी अगर आप करना चाहते हैं पासवर्ड सेट तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। वन टू थ्री वन टू थ्री, ठीक है। अब देखो आप आराम से अगर सर्वर वन से सर्वर टू को लॉगिन करना चाहते हैं, जैसे लास्ट टाइम आप जो ट्राई कर रहे थे आपने ये ट्राई किया था, अब आप चाहें ना डायरेक्टली इस ऑप्शन को यूज करने की जरूरत आपको नहीं है, आप ऐसे भी सिंपल लॉगिन कर सकते हैं। सो सर्वर वन से सर्वर टू को मैं लॉगिन करके आपको दिखा रहा हूं विद पासवर्ड, तो आराम से देखो आप सर्वर टू को लॉगिन कर पा रहे हैं। रूट से भी अगर आपको लॉगिन करना है तो सेम सर्वर को आप चाहें तो रूट से भी लॉगिन कर सकते हैं। मैंने सेशन को एग्जिट किया, again I am trying to log in with root और रूट से भी मैं मशीन को लॉगिन कर पा रहा हूं। सेम ऑर्डर में सर्वर टू से सर्वर वन आपको ट्राई करना है तो इसको भी आप ट्राई कर सकते हैं। Let's modify in the command first.
Just enter the password, जो भी पासवर्ड आपने सेट किया था। नाउ सर्वर वन को भी आप लॉग इन कर पा रहे हैं सर्वर टू से, ठीक है। और सेम ऑर्डर में अगर आप रूट से लॉग इन करते हैं, just try to log in with root, तो ये आपका दोनों ही रिवर्स ऑर्डर में आपका काम कर रहा है। या फिर देखो डियर, आप ऐसा भी कर सकते हैं, जैसे सर आपने बोला कि एक यूजर ऐड किया मैंने सर्वर टू पर और इस यूजर को एक पासवर्ड मैंने सेट कर दिया, लेट सपोज वन टू थ्री। अब सर्वर वन से अगर आप चाहें ना S S H Shyam at the rate server two का जो आईपी है, तो सर्वर टू का आईपी मैंने यहाँ से कॉपी किया एंड लॉग इन, यानी कि इस कस्टम यूजर से भी आप सर्वर टू पे लॉग इन कर सकते हैं। सो दिस इज एडिशनली जो मैंने आपको करके दिखाया है अभी, आप आराम से दोनों तरीके से प्रैक्टिकल को आप कर सकते हैं। और पब्लिक आईपी से भी आपको अगर लॉगिन करना है, जैसे आप चाहते हैं कि सर सर्वर वन से सर्वर टू या सर्वर टू से सर्वर वन, उनके पब्लिक आईपीज को यूज करके हम कनेक्ट कर सकते हैं कि नहीं, तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे सर्वर टू का पब्लिक आईपी मैंने कॉपी किया, बट वो रिकमेंडेशन नहीं होता है कभी भी, पब्लिक कम्युनिकेशन बाय डिफॉल्ट हम लोग नहीं करते हैं। अगर हमारे पास Privately चीजें अवेलेबल हैं तो सिक्योरिटी रीजन से हम चाहते हैं कि प्राइवेट ही हम कनेक्शंस को स्टेब्लिश करें। S S H root at the rate और आप सर्वर टू का पब्लिक आईपी मैंने यहाँ पे दिया, just type yes and password जो भी आपने सेट किया था, ठीक है। आप सर्वर टू को भी लॉग इन कर पा रहे हैं by using the public IP, और सर्वर टू से सर्वर वन भी आप करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। इस रिकॉर्डिंग में सिंपल से स्टेप्स में मैंने आपको बताया था दो डिफरेंट सर्वर्स जो AWS cloud में चल रहे हैं, सेम नेटवर्क का पार्ट है, उनको आपस में Privately आप कनेक्ट कैसे कर सकते हैं, ठीक है। That's it from this particular lecture. मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thanks for watching.